सभी को जय जिनेन्द्र, जय बोलिए भगवान महावीर स्वामी की जय, जय बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठी भगवान की जय। आज हम पुनः एक बार इस कोरोना संकट के बीच में आपके समक्ष मोक्ष पाहुड नामक ग्रंथ का स्वाध्याय कर रहे हैं और एक एक गाथा को उसके प्राकृत के शब्दों के साथ में उसका हिंदी अर्थ और क्या विभक्ति है, क्या वचन है, वो हम देख के सीख रहे हैं। कुंद कुंद आचार्य द्वारा रचित ये अष्टपाहुड के अंतर्गत बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है। पिछली कक्षा में जो हमने अभी दो दिन पहले लगाई थी, अठारह गाथाएँ उसकी कर ली थी। आज हम दो गाथाएँ और करेंगे। आज है दिनांक 12 अप्रैल 2020 और आपकी Class 11 आज लगेगी, ग्यारह। आज दिनांक है 12 अप्रैल 2020 और Class 11 है। मोक्ष पाहुड नामक हमने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है यूट्यूब पे, गौरव जैन वीगन नाम से यूट्यूब पे चैनल है। आप लोगों ने, जो लोग रेगुलर स्वाध्याय कर रहे हैं, आपने उसको <clears throat> subscribe कर ही रखा होगा। जो भी लोग प्राकृत सीख रहे हैं तो उनको आप बता सकते हैं। व्याकरण की कक्षाएं प्राकृत रचना सौरभ, प्राकृत गद्य पद्य सौरभ के नाम से सर्टिफिकेट कोर्स की अलग उस पर सेव की हुई हैं और उसके बाद डिप्लोमा कोर्स की अलग से सेव हैं। उसके अलावा पाई सिक्खा नामक जो पुस्तकें हैं उसके भी कई भाग उसमें प्लेलिस्ट अलग से बनाकर सेव किए गए हैं, जिससे आप प्राकृत की व्याकरण सीख सकते हैं। उसके बाद स्वाध्याय की दृष्टि से आगे, जिससे आपका निरंतर अभ्यास बना रहे, तो एक एक करके हम मोक्ष पाहुड यहाँ पर ग्रंथ ले रहे हैं। जब ये ग्रंथ पूरा हो जाएगा तो कई लोगों का डिमांड आ रहा है, दो दिन से फ़ोन आ रहे हैं कि कुछ लोगों ने कहा है कि समय सार और भी जो इत्यादि प्राकृत के ग्रंथ हैं, इसके बाद उनका हम स्वाध्याय कराएं। तो जैसा समय होगा उसके अनुसार हम इसके बाद आगे कराएंगे। अभी हम आगे की गाथा लेते हैं। अठारहवीं गाथा तक आपका पूरा हो गया था। आज उन्नीस नंबर की गाथा <clears throat> यहाँ पर ले रहे हैं।
सभी लोग साथ-साथ इसका उच्चारण भी करेंगे और जो लोग आगे अभ्यास करना चाहते हैं तो इसीलिए इतना आराम आराम से स्लो हम यहाँ पर कराते हैं, जिससे आप अपनी पुस्तक कॉपी लेकर नोट्स भी बना सकें। जे झायंती, जे झायंती स दव्वम पर दव परम मुहा। स दव्वम पर दव पर दव परम मुहा। ये एक ही शब्द है, परदव्व और परम मुहा। लाइन कम होने की वजह से डैश लगा के आगे लिख रहे हैं। परदव्व परम मुहा दु सुचरिता, दु सुचरिता। ते जिणवराण मग्गे, ते जिणवराण मग्गे अणुलग्गा लहहिम ऋवाणम। अणु लग्गा लहहिम ऋवाणम। ये पहली लाइन है ऊपर और ये नेक्स्ट वाली दूसरी लाइन है इस गाथा की। एक बार सब लोग मिलकर उच्चारण करेंगे अपनी अपनी स्क्रीन पर देखकर, और जो आप साथ साथ नोट्स बना रहे हैं उसमें भी देख सकते हैं कोई गलती तो नहीं करी है। जे झायंती सदव्वम परदव परम मुहा दु सुचरिता, ये आधा ता है फिर बड़ा ता है। ते जिण वराण मग्गे अणु लग्गा लहहिम ऋवाणम। अब एक एक शब्द को हम अर्थ देखते हुए चलेंगे, उसके बाद इसका मतलब समझेंगे और भावार्थ उसका हम अध्ययन करेंगे। ये पिछली कक्षा का लिखा हुआ था, इसको मिटा देते हैं।
कहीं किसी को कुछ समझने में यदि प्रॉब्लम आती है तो यूट्यूब पे जो चैनल है वहाँ पर आप कमेंट के रूप में डालकर पूछ सकते हैं या हमें ईमेल कर सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं। जहाँ पर भी आपको कोई भी समस्या आए तो आप कभी भी पता कर सकते हैं। वैसे इतने आराम आराम से कराते हैं, सारी रिकॉर्डिंग है, ज़्यादा समस्या आनी नहीं चाहिए, फिर भी आती है तो उसका हम सॉल्यूशन है। लाइट तो नहीं पड़ रही इस पे कहीं
हम्म, नहीं बढ़ रही।
बोर्ड पे?
वो हमें दिख रही है, इसमें नहीं आ रही। सबसे टॉप पे आ रही है बिल्कुल।
आवाज चाहिए। हम्म। जे, जे माने होता है जो, जे माने क्या होता है? जो। और झायंती माने पहले भी कई बार आया है, झायंती माने होता है ध्यान करना। <clears throat> झायंती माने क्या होता है? ध्यान करना। सबसे पहले जे, कई बार अभी भी बोलने में आ जाता है कि जे सामान ले आओ, जे, कई बार अभी भी प्राकृत का मूल शब्द प्रयोग में आ जाता है। इसका मूल शब्द है ज। <clears throat> ज से जे बन जाता है प्रथमा विभक्ति बहुवचन में। ये हमने पहले कई बार बताया है। एक का मतलब होता है संज्ञा और सर्वनाम में प्रथमा विभक्ति, और दो का मतलब होता है बहुवचन। जब हम क्रिया की बात करते हैं तो उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष के लिए एक दो तीन लेते हैं, और बटे के बाद में लेते हैं एक वचन और बहुवचन। संज्ञा और सर्वनाम में आठ विभक्तियों के हिसाब से one two three four five six seven eight इस प्रकार से लिखा जाता है। जे का अर्थ है, क्या अर्थ है? जो। उसके बाद अगला शब्द है यहां पर झायंती। तो अब ये झा माने होता है, क्या होता है? ध्यान करना।
झा भी होता है इसका मूल शब्द और झाय भी होता है। दोनों का मतलब ध्यान करना होता है। अंति लग गया, आप लोगों ने व्याकरण सीखी है। अंति, अंते, ईरे, किसमें आता है? अन्य पुरुष में, बहुवचन में, क्रिया के साथ में लगाते हैं तो क्या बन जाता है? करते हैं। बहुवचन है, अंति लग गया यहां पर, तो क्या बन गया आपका ये? अन्य पुरुष और बहुवचन। यहां पर अन्य पुरुष और क्या है? बहुवचन। समझाने की दृष्टि से लिख दिया है, वैसे आपको ये याद होना चाहिए। <clears throat> क्या बन गया? ध्यान करते हैं, ध्यान करते हैं। <clears throat> तीसरा शब्द है यहां पे सदव्वम। यहां पर दो शब्द हैं, स और दव्य। स माने पिछली गाथा में भी आया था, सद्रव्य होता है स्वद्रव्य। स्वद्रव्य क्या बताया था? आपकी आत्मा। और परद्रव्य होता है आत्मा के अलावा इस संसार में जितनी भी पुद्गल चीजें हैं वो सब क्या हो गई? परद्रव्य हो गई। सद्रव्य यानी कि स और दव्य, इसमें दो शब्द बन गए। तो क्या बन गया? बिंदी लग गई है तो ये देवम की तरह से बन गया आपका द्वितीय विभक्ति और एक वचन। स्व कर्ता ने कर्म को, स्वद्रव्य को, द्वितीय विभक्ति लग गई। सदव्यम क्या बना? स्वद्रव्य को। पर दव्य परम मुहा, अब इसमें परद्रव्य हो गया यानी उससे क्या बन गया? परद्रव्य। परम मुहा माने होता है परमुख। पर दव्य ये एक ही शब्द है, यहां हमने बताया था आपको परम मुहा। अब इसका संधि विच्छेद करेंगे यहां पर, तो परद्रव्य से क्या बन जाएगा? पर दव्य, और तीसरा शब्द है इसमें परम मुह। मूल शब्द क्या है? परम मुह। हा लग गया, विभक्ति लगाई है देवा की तरह से, तो उससे क्या बन गया? हा बन गया। प्रथमा विभक्ति बहुवचन, देव का क्या हो जाता है? देवा हो जाता है। नरिंद का क्या हो जाता है? नरिंदा हो जाता है। तो अब यहां पर क्या है? परद्रव्य और परम मुंह से मतलब है परमुख। पर द्रव्य, अब लाइन जब पूरी करेंगे तो पर द्रव्य से विमुख, विमुख और परमुख एक ही बात होती है, मतलब उससे मुंह मोड़ लेना। यानी कि <clears throat> स्वद्रव्य को ध्यान करते हैं और परद्रव्य से विमुख हो जाते हैं, यानी कि जो आत्मा के अलावा जो बाकी पर वस्तुएं हैं उनसे विमुख हो जाते हैं, परमुख हो जाते हैं, उनसे कोई मतलब नहीं होता। जैसे कि इस समय जो संकट चल रहा है, ये आपकी आत्मा का संकट तो है नहीं जो पूरे विश्व में चल रहा है कोरोना की वजह से। तो जो स्वद्रव्य लोग हैं वो क्या करेंगे, केवल अपनी आत्मा का ध्यान करेंगे और समझेंगे कि बाकी संसार में जो भी परेशानियां हैं ये अनादिकाल से चलती आ रही हैं, अनंत काल तक चलती रहेंगी। ये प्रकृति का प्रकोप है, समय के अनुसार अलग-अलग काल में अलग-अलग समय में आता जाता रहता है। इससे मेरी स्वयं की आत्मा को प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। दू, इसके बाद कौन सा शब्द है? दू। ये एक प्रकार का अव्यय होता है। अव्यय वो शब्द होते हैं जिनमें कोई विभक्ति, वचन इत्यादि नहीं लगता। जैसे च है, च माने और है। दू, दू माने क्या है? दू माने है निश्चय ही, निश्चित रूप से, निश्चय ही। दू के बाद सुचरिता। चरित्ता माने होता है चरित्र, आचरण। सु माने अच्छा, सुचरिता। किसी भी शब्द के आगे सु लग जाता है तो वो विशेष अर्थ में प्रयुक्त हो जाता है, यानी अच्छे के रूप में। सु माने सम्यक प्रकार से, भली प्रकार से, अच्छी प्रकार से। सु, और साथ में क्या लग गया? चर। चर से बना चरित्ता। एक आपने संबंधक भूत कृदंत पढ़े थे, पढ़े थे, उसमें ये ता करके प्रत्यय साथ में जोड़ा था, तो उससे क्या हो जाता है? कर। किसी भी चीज में अगर ता लग गया तो क्या बन जाता है? कर। तो यहां पे क्या बन गया है ये? संबंधक भूत कृदंत, संबंधक कृदंत। इसलिए व्याकरण समझना बहुत जरूरी है पहले, उसके बाद ही आप अच्छे से अभ्यास कर पाएंगे।
चर माने होता है आपका आचरण, सु माने अच्छा, तो क्या बन गया इसका? सम्यक प्रकार से आचरण। और करके क्यों लगा? क्योंकि संबंधक कृदंत है, ता प्रत्यय लग गया तो उससे क्या बना? सम्यक प्रकार से आचरण, ता से क्या बना? कर कर। अर्थ क्या बना इसका? सम्यक यानी भली प्रकार से, सम्यक प्रकार से आचरण या व्यवहार या चरित्र करके, आचरण करके। उसके बाद आ गया अगली लाइन में ते। ते आपने पहले भी कई बार पढ़ा है, सीधे सीधे आपको सिखाया गया है कि वह के लिए तो होता है सो, और ते किसके लिए होता है? वे, बहुत सारे। तो ते माने क्या होता है? वे। इसका मूल शब्द होता है त। बहुवचन लग गया आपका प्रथमा विभक्ति का, तो क्या बन गया? ते। ते माने वे, वे सब। जब हमने व्याकरण पढ़ा था तो ते का लगभग हर लाइन में जो भी अभ्यास किया था उसमें ते का बहुत प्रयोग किया था। फिर जिण वणाण, जिण वराण, जिण माने सब जानते हैं यहाँ पर जितने भी लोग प्राकृत सीख रहे हैं, जिनेंद्र भगवान, जिनको बोलते हैं जिड़ शौरसेनी में, वराण, जिड़ वराण यानी कि जिणवर। और आण लग गया तो क्या बन गया आपका? जैसे आयरियाणम है ना, बोलते हैं ना रमो अरिंताणम, रमो सिद्धाणम। तो अब आड़ लग जाता है तो कौन सी विभक्ति हो जाती है? छठी विभक्ति भी हो सकती है और चौथी विभक्ति भी हो सकती है, दोनों में आड़ या आड़म लगता है। तो यहाँ पे जो अर्थ के माध्यम से ली है वहां छठी विभक्ति ली है, अरिहंतों के जिड़वर। इसमें मूल शब्द क्या है? जिड़ वर। आड़ लग गया तो अर्थ के हिसाब से हमें देखना पड़ता है कि चौथी विभक्ति लगेगी या छठी विभक्ति लगेगी। चौथी और छठी विभक्ति में बहुवचन में हमने देखा है और एक वचन में भी, दोनों में क्या होता है? रूप समान बनते हैं। तो यहाँ पर छठी विभक्ति बहुवचन जिन वराण, यानी छठी विभक्ति में क्या होता है? संबंध का की के, ये सब तो आपको बिल्कुल पक्का होना चाहिए। जो सात विभक्ति आठ विभक्ति, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से, फिर छठे में क्या है? संबंध का की के और अधिकरण में पे पर, फिर संबोधन हे अरे भो। इस प्रकार से यहाँ पे कौन सी विभक्ति लगी? छठी। तो छठी पे क्या आया? का की के। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा? जिन वरों के।
यानी जिनवर को क्या बोलते हैं हम? अरिहंतों के या जिनवरों के। अरिहंतों के, यानी जिनवर, जिनेंद्र भगवान के। कुछ भी आप लिख सकते हैं। अगला शब्द है मग्गे। अगला शब्द क्या है? मग्गे। मग्ग माने होता है मार्ग, और यहाँ पे ए लग गया तो क्या बन गया? याद कीजिए सप्तमी विभक्ति में क्या था? बहुवचन में अम्मी लग जाता है और ए लग जाता है, तो क्या बन जाता है? एक वचन में अम्मी और बहुवचन में ए। इस प्रकार से <clears throat> हम विभक्तियां बनाते हैं। तो क्या बन जाएगा? यहाँ पे ए लग गया, मार्ग में, अधिकरण में, पे पर। मग्ग माने सीधी सीधी गाथाएं तो आप बहुत सारी पुस्तकों में पढ़ सकते हैं। हमारा यहाँ पर जो विशेष अभ्यास है वो है कि मात्राओं के साथ में जो भी आपकी विभक्तियां लगी हैं, जो भी प्रत्यय लगे हैं, उसके हिसाब से आप स्वयं से उसका अर्थ बना पाएं। जो नई नई गाथाएं भी आपको मिलें तो आपको धीरे धीरे उसका स्वयं से अर्थ बनाने का अभ्यास हो। तो यहाँ पर कौन सी विभक्ति लग गई? सातवीं विभक्ति बहुवचन, सातवीं विभक्ति एक वचन है ना, अम्मी और ए दो प्रकार से यहाँ पे लगता है। तो क्या बन गया? मार्ग में। बहुवचन होता तो क्या बन जाता? उ की मात्रा लग जाती है, जैसे देवेसु बनाया था ना हमने, तो यहां क्या बनेगा? अगर सातवीं विभक्ति का बहुवचन होता तो मार्गों में होता, मग्गेसु। अब यहां पे क्या है? खाली मग्गे है, तो क्या बनेगा? मार्ग में। आगे शब्द देखते हैं, अणुलग्गा। अणु अणुलग्गा से देखते देखते आपको लग रहा होगा कि अनुलग्न एक शब्द होता है कि किसी चीज में बहुत ही तल्लीन हो जाना, तो उसे बोलते हैं अनुलग्न। इसका मूल शब्द है अणु लग। आ का डंडा लग गया तो ये भी क्या बन गया आपका? एक बटा दो। और ये भूतकालिक कृदंत में इसको लिया है। भूतकालिक कृदंत भी हमने देखे थे कि भूतकाल में हुए लग जाता है, तो क्या अनुलग्न हुए यानी कि लगे हुए।
लगे हुए। अनुलग्न से ये शब्द बना है, अनुलग्गा। बहुत ही किसी कार्य में तल्लीनता से लगे होने को बोलते हैं अनुलग्न। जैसे कि आप लोग के लिए बोले कि इस समय आप लोग क्या कर रहे हैं, प्राकृत भाषा को सीखने में अनुलग्न हैं, यानी कि बहुत ही मन से आप अपने समय का सदुपयोग कर रहे हैं, लगे हुए हैं। तो अनुलग्न और लगे हुए एक ही बात है। अगला शब्द है लह हिम। लह माने होता है प्राप्त करना, पहले भी कई बार आया है, और हिम लग गया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देवे हिम। किसमें लगाया हमने, तृतीया विभक्ति बहुवचन, कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा, द्वारा वाले में क्या बन जाता है, हिम लग जाता है बाद में। तो क्या बन गया यहाँ पे, लह हिम, लह हिम। लह इसमें मूल शब्द है। लह माने क्या होता है, प्राप्त करना, और हिम लग गया तो क्या हुआ, देवे हिम की तरह से, तो क्या बना, तृतीया विभक्ति बहुवचन से द्वारा। क्या करता ने कर्म को करण से द्वारा, तो क्या यहाँ पे क्या बनेगा, प्राप्त करते हैं, प्राप्त करने के द्वारा, प्राप्त करते हैं, इसका मूल अर्थ यहाँ पे वाक्य पूरा करने की दृष्टि से लिया गया है, प्राप्त करते हैं। अगला आखिरी शब्द है इस गाथा का, ऋवाड़म। नीचे की लाइन दिखाई दे रही है आप सभी को स्क्रीन पे,
लास्ट है बस इसके नीचे नहीं।
ऋवाड़म। ऋवाड़ बहुत बार आया है। ऋवाड़ माने क्या होता है, निर्माण। निर्माण माने मोक्ष।
ऊपर ऊपर लिख दो ऊपर लिख दो।
हम्म? अरे इसमें अरे
आएगा बहुत डार्क हो रहा है।
ऋवाड़म माने निर्वाण। निवाड़ इसमें मूल शब्द है, निवाड़। निवाड़ माने निर्वाण को। क्यों को क्यों लगाया, बिंदी लग रही है, द्वितीय विभक्ति एक वचन, कर्ता ने कर्म को, तो यहाँ क्या हो गया, निर्वाण को। देखिए अब आसानी से इसका अर्थ हम कर सकते हैं एक एक शब्द देख के कि जो लोग ध्यान करते हैं स्वद्रव्य को और परद्रव्य से विमुख रहते हैं, निश्चय ही वो सम्यक प्रकार से आचरण करते हैं और वे अरिहंतों के मार्ग में लगे हुए रहते हैं और निश्चय से वो क्या करते हैं, निर्वाण को प्राप्त करते हैं।
हर काल में ऐसी विकट परिस्थितियां आती हैं। हम लोगों ने स्वाध्याय में पढ़ा होगा कि आचार्य भद्रबाहु के टाइम पे बारह साल का काल पड़ा था। कितने साल का? बारह साल का। और पंचम काल की बात है, चंद्रगुप्त मौर्य उनके शिष्य रहे और कैसे कैसे श्रवणबेलगोला की धरती पर चंद्रगिरी नामक पहाड़ पर उन्होंने कितने साल तक तप किया और कैसे देवताओं ने उनके लिए आहार इत्यादि की व्यवस्था करी। तो बारह साल का, अभी तो ये कोरोना के चलते हुए एक महीना भी नहीं हुआ है, अभी तो पंद्रह बीस दिन ही हुए हैं और उसमें ही हमारी हालत कितनी खराब हो गई। तो लेकिन उस विकट परिस्थिति में भी बारह साल के अकाल में भी आप लोग कल्पना कीजिए कि किस प्रकार से ये लोग जो स्वद्रव्य को लगे रहे और उन्होंने अंत में जाके वो क्या करेंगे, इस भव में नहीं तो अगले भवों में निश्चित तौर पर निर्वाण को प्राप्त करेंगे। और जो लोग आकुल हो जाएंगे, व्याकुल हो जाएंगे, परिस्थितियों के वशीभूत होकर परेशान रहेंगे कि हाय रे ये क्या हो गया, कब ये खत्म होगा, कब ऐसा होगा, कब वैसा होगा, वो क्या करेंगे, हमेशा विचलित रहेंगे। वो इस संसार में ही हमेशा लगे रहेंगे। इस जन्म के बाद फिर पैदा हो जाएंगे, जो अपने बुरे भावों से मरण होगा। उससे अच्छा अपन को क्या करना है, हमें प्राकृत के ग्रंथों का ज़्यादा से ज़्यादा स्वाध्याय करना है, अपने मूल ग्रंथों का ज़्यादा से ज़्यादा अध्ययन करना है। उससे क्या होगा, स्वद्रव्य में आप लगे रहेंगे, अपनी आत्मा के निकट पहुंचेंगे। आपको ये आभास होता रहेगा कि ये इतना भी संसार में परिस्थितियां हैं, ये सब परद्रव्य हैं, हमारे शरीर की वजह से हैं, ये सब पुद्गल हैं। वास्तव में द्रव्य क्या है, वास्तव में जो द्रव्य है वो आपकी आत्मा ही है और <clears throat> आपको अपनी आत्मा का ही ध्यान करना है। तो इसका अर्थ क्या बना, अब हम एक एक करके इसका अर्थ लिखेंगे। पर द्रव्य से जो विमुख सम्यक प्रकार से आचरण करके स्वद्रव्य का ध्यान करते हैं, निश्चय रूप से वे अरिहंतों के मार्ग में लगे हुए हैं, अतः वे निर्वाण को प्राप्त करते हैं। पर द्रव्य से विमुख, अब कौन है ये यहां पर जिनकी बात हो रही है, वो परद्रव्य से विमुख निर्वाण को कौन प्राप्त करेगा? जो मुनि महाराज हैं, जो अरिहंत के मार्ग में लगे हुए हैं, जो साधु तपस्वी हैं, उनकी बात यहां पर की जा रही है। परद्रव्य से विमुख जो, अब यहां पे ब्रैकेट में लिख दिया है गाथा के अर्थ में मुनि, यानी कि हिडन है, मुनि वर्ड इस गाथा में नहीं आया है समझने की दृष्टि से। और लोग भी हो सकते हैं जो लोग इस मार्ग पे लगे हुए हैं, सम्यक प्रकार से आचरण करके भाई मार्ग में तो जरूरी नहीं आप अभी मुनि बन गए तभी आपको उस भव में मोक्ष हो जाएगा, लेकिन मार्ग है, है ना। आप अगर मुनि नहीं भी हैं और आप उस मार्ग में लगे हुए हैं, आपने धीरे धीरे करके आपने सम्यक दर्शन की प्राप्त कर लिया है, तो आप भी मार्ग में तो माने ही जाएंगे। आप लोग गृहस्थ होके भी इस मार्ग में लग सकते हैं। सम्यक प्रकार से आचरण करके स्वद्रव्य का ध्यान करते हैं। स्वद्रव्य का मतलब पिछली गाथा में आपको बताया था, पिछली कक्षा में, आत्मा। आत्मा के अलावा जितने भी द्रव्य हैं वो सब क्या हैं? वो सब परद्रव्य हैं। स्वयं की आत्मा के अलावा दूसरे की आत्मा भी है, वो आपके लिए तो परद्रव्य है। स्वद्रव्य का ध्यान करते हैं, निश्चय ही वे अरिहंतों के मार्ग में लगे हुए हैं। निश्चय ही वे, ते आया ना यहां पर, निश्चय ही वे, ते माने वे, अरिहंतों के, अब अरिहंत कहां से आया? जिनवरों, अरे हंतों के मार्ग में लगे हुए हैं। और उससे क्या होता है? अतः वे निर्वाण को प्राप्त करते हैं। अतः वे, ये इसका अतः वे दोबारा से नहीं आया है तो इसलिए ब्रैकेट में लिख दिया है। वाक्य पूरा करने के लिए जो ब्रैकेट में चीजें हैं वो हिडन होती हैं। अतः वे निर्वाण को प्राप्त करते हैं। निर्वाण यानी कि मोक्ष को एक ना एक दिन उनको निर्वाण की प्राप्ति होती है। वैसे आप अगर स्वाध्याय करेंगे तो ये गाथा पांच मिनट में हो जाएगी, लेकिन यहाँ हम पूरा बीस पच्चीस मिनट लगाते हैं। एक एक गाथा में बहुत आराम से कराते हैं, जिससे आपको एक एक शब्द बहुत ही गूढ़ता के साथ में समझ में आए। एक बार जल्दी से फिर देखेंगे और उसके बाद हम अगली गाथा पे आएंगे। जे झायंती सदवम परदव परम मुहा दु सुचरिता ते जिण वराण मग्गे अड़ु लग्गा लहहिम ड़िवाड़म।
जे माने जो, झायंती माने ध्यान करते हैं, सदव्यम माने स्वद्रव्य को, पर द्रव्य परम मुहा, पर द्रव्य से जो विमुख रहते हैं, दु माने निश्चय ही, सुचरिता माने सम्यक प्रकार से आचरण करके, ते माने वे, जिड़वराड़ माने अरिहंतों के, मग्गे माने मार्ग में, अणुलग्गा माने अनुलग्न रहते हैं, लगे हुए रहते हैं, लहिम माने प्राप्त करते हैं, अडिवाणम माने निर्वाण को। पर द्रव्य से विमुख जो मुनि सम्यक प्रकार से आचरण करके स्वद्रव्य का ध्यान करते हैं, निश्चित तौर पे वे क्या करते हैं, अरिहंतों के मार्ग में लगे हुए रहते हैं और वो फाइनली कभी ना कभी निर्वाण को प्राप्त करते हैं। अब हम अगली गाथा देखेंगे। इसके बाद 20 नंबर की गाथा। ये आपने अरे फोटो नहीं खींची इसकी, खींच ली थी। अब 20 नंबर की गाथा हम करेंगे। जिड़वर मयेड़ जोई, जिड़, जिड़वर कई बार आता है, जिड़वर जिनेन्द्र को बोलते हैं, अरिहंतों को बोलते हैं। जिड़वर म एड़, जिनवरम एड़, जोई झाड़े, जोई झाड़े, झा ए ई शुद्ध मप्पाड़म, झा ए ई शुद्ध मप्पाड़म, जेड़ लह ई ड़िवाड़म, जेड़ लह ई ड़िवाड़म, ड़ लह ई किम तेड़ सुरलोयम, ड़ लह ई किम तेड़ सुरलोयम। अब इसका एक एक शब्द का पहले <clears throat> वर्ड मीनिंग देखेंगे, उससे पहले एक बार उच्चारण करते हैं देख के। जिणवर मयेड़ जोई झाड़े झा ए ई शुद्ध मप्पाड़म। आप लोग साथ में उच्चारण कीजिए। जेड़ लह ई ड़िवाड़म ड़ लहई किम तेड़ सुरलोयम। इसका हम अर्थ देखते हैं एक एक शब्द का। सभी लोग नोट्स जरूर बनाते रहिएगा साथ साथ, जिससे कि बाद में अपने हाथ के नोट्स होते हैं तो आपको कभी भी रिवीजन करना हो तो किसी भी प्रकार की परेशानी ना आए। जिणवर मयेड़, पहला शब्द क्या है? जिणवर मयेड़। तो क्या बना इसमें? मूल शब्द तो जिणवर है ही है। जिणवर मएड़, म अ, दूसरा शब्द क्या है? म अ। म माने होता है यहां पर जो लिया है उपदेश के लिए, और एड़ लग गया तो उससे क्या बन गया? आपकी देवेड़ की तरह से तृतीया विभक्ति लग गई। जिणवर एक शब्द है इसमें, और दूसरा शब्द क्या है इसमें? म। ये आपके लिए नया शब्द है तो इसको आपको याद करना है, कम उपयोग में आता है। म माने उपदेश। क्या बना इसका अर्थ? ये लगी आपकी एड़ लग गया तो तृतीया विभक्ति एक वचन, देवेड़ की तरह से। तो कई बार एड़ में मात्रा ना लगा के क्या लगाते हैं, अलग से एड़ भी लिखा जाता है प्राकृत में। हमने जब व्याकरण करी थी तो ऐसे बहुत बार उदाहरण देखे थे।
क्यों अलग से लिखा जाता है? क्योंकि मूल शब्द जब म आ है तो अ के ऊपर एक ही मात्रा नहीं लगेगी। यहाँ पे म अ कैसे है? यहाँ पे म अ एक शब्द है और एड़ उसमें जुड़ा है, तो म अ के ऊपर कभी ऐसे एक ही मात्रा ऐसे नहीं लगती, अ के ऊपर एक ही मात्रा ऐसे नहीं लगाई जाती, तो क्या बन जाता है? ए बन जाता है। क्या बन जाता है? ए। तो क्या बन गया यहां पर? म एड़। तो क्या अर्थ लगा इसका? जिनवरों, जिनवर के उपदेश से। म माने है उपदेश, जिनवर यानी अरिहंत, जिनवर यानी अरिहंत के उपदेश से। से क्यों लगाया? तृतीया विभक्ति एक वचन में, करण से। अगला शब्द है यहां पर जोई। जोई माने होता है, पहले भी आया है ये तो कई बार, योगी। जोई माने क्या होता है? योगी। इसका मूल शब्द है छोटी की मात्रा है जोई, और यहां पर क्योंकि एक वचन लगाया है तो उसको क्या बोल दिया? इकारांत में क्या बन जाता है? एक वचन में ई लग जाता है। जैसे हरि का हरि हो जाता है, ऐसे जोई का क्या हो जाता है? जोई। तो यहां पर क्या लगा? कर्ता, एक वचन, प्रथमा विभक्ति कर्ता ने, ठीक है, एक वचन। तो क्या बन गया? योगी। यानी कि जो योगी, यानी कि जो लोग योग करते हैं उनको क्या बोलते हैं? योगी। झाड़े, झा वर्ड अभी पिछली गाथा में भी आया था। झा माने होता है ध्यान करना। ए लग गया तो क्या बन गया ये? इसका मूल शब्द है झाड़। झाड़ भी होता है, झा भी होता है, झाय भी होता है, बहुत सारे शब्द ध्यान के लिए प्रयोग में आते हैं। तो इसका क्या बना ये? ध्यान में। क्यों बना? ए लग गया, सप्तमी विभक्ति एक वचन, ध्यान में। जो योगी क्या रहता है? ध्यान में रहता है। मैं क्यों लगाया? सप्तमी विभक्ति में क्या लग जाता है? अधिकरण में। झाड़े के बाद झा ए ई, झा ए ई, झा माने भी क्या होता है? फिर से ध्यान है। अब यहां पे ई लग गया तो इसका क्या अर्थ बनेगा? ई ए दी दे, यानी कि करता है, ध्यान करता है। जो योगी ध्यान में ध्यान करता है। कितनी बढ़िया बात बोली है। इसका मूल शब्द यहां पे इन्होंने लिया है झा आ।
यहाँ पर भी झ का मतलब भी ध्यान ही है, बहुत सारे रूप में, जैसे पिछली गाथा में झ या आया था, झ अ झाड़, तो इस प्रकार से अब इसमें साथ में जोड़ दिया ए ई, तो क्या बन गया? ध्याता है। ये यहाँ पर क्रिया वाला शब्द है, क्या है? ई ए दी दे, और ए ई ए दी भी लग जाता है उसमें, आपको ध्यान आ रहा होगा। तो क्या बन गया ये? ये क्रिया है, ये विभक्ति है, ये अन्य पुरुष क्या है? एक वचन, क्रिया वाले में लगाया है ये। ओके, तो क्या बन गया? ध्याता है या ध्यान करता है। ध्यान में किसको ध्याता है? अपनी आत्मा को ध्याता है। शुद्ध मप्पाड़म, शुद्ध एकदम जो शुद्ध है, मप्पाड़म। अब लोग ध्यान में तो बैठे हैं, ध्यान लगा रहे हैं, ध्यान लगा रहे हैं, ध्यान लगा रहे हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं, मेडिटेशन कर क्या रहे हैं? मेडिटेशन में संसार की वस्तुओं का ध्यान कर रहे हैं कि मुझे रुपया कैसे मिलेगा, मुझे प्रॉपर्टी कैसे मिलेगी, मुझे धन संपदा कैसे मिलेगी, मेरे ये काम कैसे होंगे, मेरा स्वास्थ्य कैसे बढ़िया रहेगा, ये संकट कैसे ख़त्म होगा। तो इस प्रकार से ध्यान कर रहे हैं। तो वो अपने यहाँ जिनवरों का ध्यान नहीं बताया। क्या बताया? जो योगी जिनवरों के उद्देश्य से किस चीज़ का ध्यान करता है? शुद्ध मप्पाड़म, यानी कि किसको ध्यान कर रहा है? शुद्ध आत्मा को। शुद्ध। अब यहाँ पे क्या बन गया? जब संधि विच्छेद करेंगे, माँ इधर चला जाएगा, तो क्या बन जाएगा? शुद्धम, शुद्ध। और यहाँ क्या रह गया? ये दो शब्द हैं ऐसे, शुद्धम अलग बन गया, बिंदी लग गई, और क्या बन गया? अप्पाड़म। अप्पाड़म माने आत्मा, ठीक है। तो अप्पाड़ से क्या बन गया? अप्पाड़म। तो ये कौन सी विभक्ति लग गई आपकी? द्वितीय विभक्ति एक वचन, आत्मा को, कर्म को। शुद्ध जो प्राकृत में ये वाला सा लिखते हैं और हिंदी में शुद्ध ऐसे लिखते हैं, शुद्ध आत्मा को। जो योगी क्या कर रहा है? ध्यान में किस चीज को ध्यान रहा है? अपनी आत्मा को ध्यान कर रहा है और फालतू चीजों का ध्यान नहीं कर रहा। जेड़, जेड़ माने ये अव्यय की तरह से प्रयोग में आया है, चूंकि, चूंकि या क्योंकि, इसमें कोई परिवर्तन मात्रा नहीं लगती है। लह ई, लह माने पहले भी आया था, प्राप्त करता है। जेड़ माने चूंकि, <clears throat> लह ई, लह ई माने होता है प्राप्त करता है। लह माने प्राप्त करना, ई लग गया तो क्या हो गया? अन्य पुरुष एक वचन, प्राप्त करता है। किम नहीं, लह के बाद में है लिवाड़म। किम दूसरी लाइन में भी लह दोबारा आया है। लह ई लिवाड़म, लिवाड़ पिछली गाथा में भी आया था। लिवाड़म यानी कि निर्वाण को प्राप्त करता है एक दिन। निर्वाण, निर्वाण माने निर्वाण को, निर्वाण को बिंदी लग गई तो यहां पर क्या हो गया? द्वितीय विभक्ति एक वचन, कर्म को। ण, ण माने होता है नहीं,
फ़ोन नहीं उठा रहा।
ये भी अव्यय होता है।
फ़ोन करूँ?
हाँ डालो। लहही, फिर से लहही आ गया तो उसमें हो गया लह, फिर से सेम मीनिंग है, प्राप्त कर सकता है या करता है। यहां पर भी तीन बटा एक, प्राप्त, यहां पे सकता है साथ में लगाया है, मतलब एक ही है, वाक्य पूरा करने की दृष्टि से इस प्रकार से लगाया गया है। किम माने क्या, किम माने क्या होता है? ये भी एक प्रकार का अव्यय है जिसमें कोई विभक्ति वचन इत्यादि नहीं लगता है। किम माने क्या। तेड़ सुरलोयम, तेड़ का मतलब होता है इसलिए। तेड़ ये भी मूल शब्द से बना है, त से, और यहां पर एड़ लग गया देवेड़ की तरह से, तृतीया विभक्ति एक वचन। इसका अर्थ लेते हैं इसलिए। सुरलोयम, सुरलोयम, सुर माने जो देवता होते हैं, स्वर्ग, सुरलोक, स्वर्ग लोक को सुरलोक बोलते हैं।
सुरलोयम, सुरलोय, सुरलोय, बिंदी लग गई यहाँ पर भी, द्वितीय विभक्ति एक वचन हो गया देवम की तरह से। क्या बन गया? सुरलोक।
दुकान कितने बजे तक खुलेगी?
सुरलोक माने स्वर्ग को।
एक बजे तक के आसपास खुलेगी। हाँ। कौन बोल रहे हैं? अच्छा। ठीक है ठीक है।
जिणवर मयेणम, क्या बना इससे? जिणवर मयेड़, मयेड़म नहीं मयेड़, जिणवर मयेड़। अब इसका अर्थ देखेंगे एक एक शब्द के साथ में हम। जिणवर मयेड़, जिणवर के उपदेश से, जोई माने योगी, झाड़े माने ध्यान में, झाए माने ध्याता है, शुद्ध मप्पाड़म यानी शुद्ध आत्मा को, जेड़ माने चूंकी, लहई माने प्राप्त करता है, डिब्बाड़म माने निर्वाण को, ड़ माने नहीं, लहई माने फिर से प्राप्त कर सकता है, किम माने क्या, तेड़ माने इसलिए, सुरलोयम माने सुरलोक यानी कि स्वर्ग को। बिंदी लग गई तो क्या बन गया? को बन गया। <clears throat> अब इसका अर्थ देखेंगे एक एक शब्द के साथ में। चूंकि अरिहंत के उपदेश से योगी ध्यान में शुद्ध आत्मा को ध्याता है, इसलिए निर्वाण प्राप्त करता है, तो क्या वह स्वर्ग प्राप्त नहीं कर सकता? देखिए कितनी बढ़िया बात बोली है कि जब योगी, जो मुनि महाराज हैं, जो स्वयं की आत्मा का ध्यान करते करते एक समय वो सबसे बेस्ट जगह क्या है, वो सिद्ध शिला का वासी बन सकते हैं, मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं। तो स्वर्ग तो बहुत ही तुच्छ वस्तु है। तो लोग अगर बोलें कि भाई आप इससे अच्छा स्वर्ग चले जाओ, स्वर्ग में इतना धन है, वैभव है, सारी सुख संपदा है, ऐशो आराम है, ख्याति है, तो जब व्यक्ति मोक्ष चला जाएगा, यानी कि जहां पर देवता भी जाके तरसते हैं वहां जाने के लिए, अरिहंतों की पूजा देवता इत्यादि भी आके करते हैं, तो क्या वह स्वर्ग नहीं जा सकता? तो स्वर्ग तो उनके लिए बहुत ही छोटी वस्तु है, स्वर्ग तो वो बहुत ही आराम से जा सकते हैं, लेकिन उनका जो एम है, जो गोल है, जो लक्ष्य है, वो स्वर्ग नहीं है। वो लक्ष्य क्या है उनका? सिद्धशिला है, मोक्ष है। इस गाथा के माध्यम से यह बताने का प्रयास किया है कि स्वर्ग की इच्छा नहीं करनी है, इच्छा काय की करनी है, सीधे निर्वाण प्राप्त करने की करनी है, संसार चक्र से मुक्त होने की हमें आकांक्षा करनी है। अर्थ क्या लगा इसका? चूंकि अरिहंत के उपदेश से, अरिहंत का उपदेश इसलिए लिया है कि उन्होंने ही सही मार्ग बताया है कि क्या हमें ध्यान में ध्याना है। अरिहंत के उपदेश से योगी ध्यान में शुद्ध आत्मा को ध्याता है। ध्यान में शुद्ध आत्मा को ध्याता है, इसलिए निर्वाण प्राप्त करता है। इसलिए जब सीधे वो निर्वाण ही प्राप्त कर लेता है तो स्वर्ग की उसको क्या इच्छा है? निर्वाण प्राप्त करता है। तो क्या वह स्वर्ग प्राप्त नहीं कर सकता? तो ये ब्रैकेट में इसलिए लिया है क्योंकि तो के लिए यहाँ पर कोई शब्द नहीं है। तो क्या वह वह के लिए भी यहाँ पे शब्द नहीं है तो इसको भी ब्रैकेट में लिया है। स्वर्ग प्राप्त नहीं कर सकता। स्वर्ग प्राप्त नहीं कर सकता है। अब एक बार फिर से देखेंगे। बहुत ही अच्छी गाथा है। ये उन बातों का निराकरण है कि स्वर्ग के देवी देवताओं की आराधना करनी चाहिए और मोक्ष प्राप्ति के लिए उपक्रम नहीं करना चाहिए, ऐसा नहीं है। स्वर्ग तो बहुत ही छोटी चीज है। जिण वर मयेड़ जोई झाड़े जा ए ई शुद्ध मप्पाड़म। जिन वरों के क्या है, मयेड़ से क्या बना हमारा उपदेश से, जोगी माने योगी, ध्यान करता है और फिर ध्यान में क्या ध्याता है, शुद्ध मप्पाड़म, यानी शुद्ध आत्मा को ध्यान करता है, उसको ध्याता है। जेड़ लहड़ बाड़म, तो जिस प्रकार से इसलिए क्या है कि वह प्राप्त करता है निर्वाण को नहीं, यानी कि तो क्या नहीं, लही किम तेड़ सुरलोकम, तो क्या वो नहीं, न माने नहीं, वो सुरलोक को यानी कि स्वर्ग को क्या, किम माने क्या, लही माने प्राप्त कर सकता है। तो ऐसा नहीं मानना चाहिए कि स्वर्ग को प्राप्त करना कठिन है और निर्वाण को प्राप्त करना आसान, ऐसा नहीं है। निर्वाण अगर प्राप्त कर लिया तो बाद में कभी स्वर्ग में, नरक में, मनुष्य लोक में, तिर्यंच गति में जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अनंत काल के लिए आपकी आत्मा हमेशा सिद्ध शिला की वासी बन जाएगी। तो इस प्रकार से हमने आज आपकी दो गाथाओं का स्वाध्याय किया।
अब हम कल पुनः आगे की गाथाओं का स्वाध्याय करेंगे और सभी लोग इसी प्रकार से अपने नोट्स बनाते रहें। हम इसको फेसबुक और यूट्यूब पे आपके प्रतिदिन की क्लासेस डालते रहेंगे और आगे की कक्षाओं के लिए सभी को जय जिनेन्द्र। जय बोलिए महावीर भगवान की जय। जय बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्टि भगवान की जय।